What's up guys, I hope you are doing well. I am Veer, welcome to StudY LoveR family. तो कैसे हो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। यहाँ पर काफी शानदार बात बोली गई है, we were born to be real not to be perfect. इसके लिए मैं आप लोगों को एक उदाहरण देकर समझाना चाहूंगा। जैसे ही आप लोग किसी काम को करना चाहते हैं तो आप लोग हमेशा एक अच्छे मुहूर्त की तलाश में रहते हैं कि यार उस दिन स्टार्ट करते हैं, ये अच्छा मुहूर्त है, एक्सरसाइज इस दिन स्टार्ट करते हैं, अपने एग्जाम की प्रिपरेशन इस दिन स्टार्ट करते हैं, टेस्ट ना कल से लगाना स्टार्ट कर दूंगा, कल ना सुबह चार बजे पक्का उठ जाऊंगा, इस दिन से ना मैं ना आंसर राइटिंग स्टार्ट करने वाला हूं। तो ये जो चीजें होती हैं हम लोग परफेक्ट टाइम ढूंढते रहते हैं, पर लेकिन रियलिटी क्या है, हम लोग को रियलिटी में जीना चाहिए कि हर एक दिन जो है वो आप लोगों के लिए परफेक्ट है। जब आप लोग किसी काम को करना चाहें वही आप लोगों के लिए परफेक्ट टाइम है। ये नहीं कि किसी दिन मुहूर्त निकलेगा तो उस दिन स्टार्ट करेंगे, मंडे का दिन अच्छा होता है यार, ट्यूसडे का अच्छा होता है, सैटरडे का दिन अच्छा नहीं होता है। तो ये सारी चीजें जो लाइफ में चलती है ना, ये ये इंसान के खुद के बनाए गए परसेप्शन है। आप लोगों के लिए हर एक दिन एक जैसा ही है। अगर ढंग से देखेंगे तो हर एक दिन में चौबीस घंटे होते हैं, हर एक दिन बिल्कुल ऐसे स्टार्ट होता है, सूरज वैसे ही निकलेगा वैसे ही छिपेगा। तो आप लोग खुद डिसाइड कीजिए कौन सा दिन बेटर है और उसको उसी तरीके से। और बल सबसे बड़ा फोकस जो आप लोगों को होना चाहिए वो होना चाहिए कितनी जल्दी स्टार्ट करना है, क्योंकि चीजों को पोस्टपोन करते रहना पोस्टपोन करते रहना तो उस काम में आप लोग पीछे छूट जाते हैं। तो तुरंत स्टार्ट कीजिए, एक बार अच्छा डिसीजन लेकर उसको तुरंत स्टार्ट कीजिए, ज्यादा पोस्टपोन नहीं करना है। अगर सुबह आज उठना है तो आज से ही उठना स्टार्ट करना है, अगर पढ़ना है क्वेश्चन पेपर लगाने हैं तो आज से ही करने स्टार्ट करने हैं, अगर एक्सरसाइज करनी है तो आज से ही करनी है। तो ये जो पोस्टपोन करते रहते हैं ना सारी चीजें, इंसान की एक बार ये आदत बन गई तो ता उम्र वो उसको नुकसान पहुंचाने वाली होती है। तो कोशिश करो ऐसी कोई भी आदत अपनी न बनने दो जो कि चीजों को पोस्टपोन करने के बारे में बात करे। आज जो आप लोगों का मैप बेस्ड क्वेश्चन है, ये है यहाँ पर लाडोगा लेक, जाकर मैप में नहीं हारेगा, कहां पर लोकेटेड है, फिर इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। बाकी काफी कुछ शानदार डिस्कस करने के लिए आज के the Hindu newspaper में, तो आइए एक एक आर्टिकल के ऊपर नजर डालते हैं। कुछ आर्टिकल कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड है पूरे के पूरे, पर लेकिन कुछ आर्टिकल डिफरेंट है। तो कोविड नाइन्टीन वाले आर्टिकल पर हम लोग ज्यादा नजर नहीं डालेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट जो आर्टिकल है ये मैं यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ। एक तो वुमेन के बारे में बात की जा रही है, काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। एक है यहाँ पर साउथ कोरिया नॉर्थ कोरिया के रिलेशन के बारे में बात की जा रही है, और कुछ ऐसा जो टाइम ड्यूरेशन अब तक यहाँ पर चला है, जहां आज के डेट में दोनों आकर खड़े हैं, वहां से आगे की कहानी आप लोगों को बताऊंगा और पीछे की भी स्टोरी आप लोगों को बताऊंगा, ताकि आप लोग कनेक्ट कर सके कि एक्चुअल में किस डायरेक्शन में चीजें चल रही हैं। एफडीआई के जो नॉर्म्स हैं वो हमारी कंट्री में चेंज किए गए हैं, उसके बारे में बात की जा रही है। बाकी यहाँ पर सोवरन रोल की बात की जा रही है स्टेट के बारे में, तो ये भी एक अच्छा आर्टिकल है। इसी के साथ में यहाँ पर जो बात की जा रही है कोविड नाइन्टीन के बारे में है, यहाँ पर आरोग्य सेतु ऐप के बारे में बात की जा रही है कि देखिए एक तो होता है कि हम लोगों ने उसको वैसे ही इंप्लीमेंट कर दिया, एक होता है कि लो पास पास करके पार्लियामेंट में तब उसको इंप्लीमेंट करें तो वो ज्यादा अच्छा होता है ताकि जो सिचुएशन है वो हैंडल की जा सके।
ये बात करें यहाँ पर सिंगापुर से यहाँ पर क्या सीख सकते हैं हम लोग अपनी कंट्री में, खासकर केरला के ऊपर फोकस दिया जा रहा है। तो ये आर्टिकल है एक तरीके से आप लोग जानते हैं कि सिंगापुर ऐसी कंट्री है जिसने सिचुएशन को काफी अच्छे से टैकल करके चल लिया। हमारी कंट्री में जहां जहां पर प्रॉब्लम देखने को मिल रही है तो हम लोगों को भी उसको टैकल करके चलना चाहिए। ये यहाँ पर डेटा पॉइंट है और ये यहाँ पर है कार्टून। देखिए कई बार मैं डेटा पॉइंट आज के डेट में आप लोगों का डिस्कस नहीं कर रहा हूँ। रीजन क्या है? रीजन उसका ये है क्योंकि जब मैं आप लोगों से ये चीजें यहाँ पर डिस्कस कर लेता हूँ तो वही लगभग चीजें डेटा पॉइंट में होती है। तो यहाँ पर वही सारे कोरोना वायरस से रिलेटेड जो केस हैं उसके बारे में एनालिसिस करते हैं और वही चीजें हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। कोरोना वायरस के जो केस है 24 लाख ऑल ओवर वर्ल्ड में हो चुके हैं, 2.4 मिलियन, 170 लोग अब हमारे बीच में नहीं है और 646 जो जो छह लाख छियालीस हजार जो लोग हैं वो आज के डेट में रिकवर कर चुके हैं और 1,70,000 लोग अब हमारे बीच में नहीं है। USA जो है वो काफी लंबी रफ्तार में लगा हुआ है, 8 लाख के करीब केस आप लोग देखते हैं लगभग USA में आज के डेट में है और 42,000 लोगों की जान यहां पर जा चुकी है। डेली 2.5 से 3,000 लोगों की जान जा रही है USA के अंदर में, जो कि एक बहुत ही अनफॉर्चुनेट कंडीशन आप लोग बोल सकते हैं। एक और यहां पर डेवलपमेंट हुआ है, पहले नंबर पर USA, दूसरे पर स्पेन, तीसरे पर इटली, चौथे पर फ्रांस, पांचवें पर जनवरी जर्मनी, छठे पर UK. अब यहां पर दो कंट्री और चाइना से ऊपर आ चुकी हैं, एक है तुर्की और एक है ईरान। तो तुर्की तो कल ही ऊपर आ गई थी, आज ईरान भी यहां पर ऊपर आ चुका है। सबसे ज्यादा जो लोगों की अब तक जान गई है वो USA में, दूसरे नंबर पर इटली अब तक चल रहा है, तीसरे नंबर पर यहां पर आ चुका है स्पेन और चौथे नंबर पर फ्रांस। तो फ्रांस जो है यहाँ पर एक तरीके से काफी लार्ज स्केल पर यहाँ पर एक तरीके से लोगों की जान गई है इसके अंदर भी। UK भी कोई ज्यादा पीछे यहाँ पर नहीं है। बाकी बेल्जियम में भी लगभग काफी लोगों की जान जा चुकी है और ईरान के अंदर भी काफी लोग इसकी वजह से अब तक मर चुके हैं। अगर बात करें इंडिया के बारे में तो हमारी कंट्री में आप लोग देखिए अट्ठारह हजार के साढ़े अट्ठारह हजार के करीब जो लोग हैं अब तक यहाँ पर इसका शिकार हो चुके हैं और 592 यानी कि पांच सौ बानवे लोग जो हैं वो अब तक हमारे बीच से यहाँ पर जा चुके हैं। महाराष्ट्र टॉप पर है, दिल्ली दूसरे नंबर पर, गुजरात, राजस्थान और तमिलनाडु। हम लोगों ने ये डिस्कस किया था कि ये हमारी कंट्री के बेस्ट राज्य हैं जहां पर बेस्ट चीजें आप लोगों को देखने को मिलती है, अच्छी खासी इकोनॉमी है इन राज्य की। इसी तरीके से ये जो कंट्री है ये वर्ल्ड की अच्छी कंट्री मानी जाती है इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ये कंट्री और ये राज्य में ज्यादा केस क्यों देखने को मिल रहे हैं, तो इसका एक रीजन सबसे बड़ा ये बताया गया था क्योंकि इनके पास में कैपेबिलिटी है टेस्ट करने की। तो टेस्ट कर रहे हैं तो केस सामने निकल कर आ रहे हैं, तो उसके चलते चीजों का पता चल रहा है। जहां जहां पर टेस्ट ज्यादा हो रहे हैं, जैसे कि केस, जैसे कि यहां पर केस और टेस्ट की बात की जा रही है। अगर बात करें यहां पर जो डेली केस है वो है यहां पर येलो लाइन और जो टेस्ट है वो है ब्लू लाइन। तो जहां जहां पर टेस्ट हो रहे हैं तो फिर केस भी निकल कर आ रहे हैं, तो इसके बारे में देखने को मिल रहा है। इसी के चलते गुजरात में आप लोग देखते हैं, गुजरात में अगर सैंपल टेस्ट की बात करें, ये टेस्ट है और यहाँ पर केस देखिए, तो कई बार क्या होता है यहाँ पर मिसमैच आप लोगों को देखने को मिलता है। कई बार काफी एक्सपोनेंशियल ग्रोथ हो जाता है, टेस्ट कम हुए पर केस बहुत ज्यादा आ गए निकल के, फिर भी ठीक है, यानी कि जितनों का टेस्ट किया उतने ही ज्यादा यहाँ पर केस निकल कर आ रहे हैं, तो उसके चलते चीजें बढ़ती हुई नजर आती है। तमिलनाडु के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है, जो क्लस्टर है, ये दोनों जो पॉइंट है क्लस्टर के बारे में, निजामुद्दीन में जो एक्टिविटी देखने को मिली उसके बाद में काफी लार्ज स्केल पर बहुत सारे राज्य के अंदर बहुत बड़ा उछाल आया। यानी कि यहाँ पर आप लोग देखते हैं कि निजामुद्दीन क्लस्टर से जो लोग निकल के आए उसकी वजह से काफी बड़ा उछाल देखने को मिला। तो वो एक बहुत ही बड़ी बेवकूफी आप लोग बोल सकते हैं ऐसे टाइम पर लोगों का एक जगह इतने लार्ज स्केल पर इकट्ठा होना। तो उसके बारे में यहाँ पर एक ये एक एक एनालिसिस है जो कि यहाँ पर the hindu के द्वारा कंडक्ट कराया गया है। इसी के साथ में जो आज की डेट में उसको रिलीजन के नाम से हमारी कंट्री में एक नाम देकर उसको अलग तरीका एक जामा पहनाए कि एक तरीके से सोसाइटी में अलग तरीके की कम्युनल वायलेंस जो हो रहे हैं उसके बारे में आप लोग देखकर चलें। तो ये हम लोग को नहीं करना है। बीमारी के साथ में पहले लड़ लो, बाद में आपस में लड़ लेना, क्योंकि जान है तो जहान है, जिंदा बचोगे तो वो सारी चीजें कर लेना। तो यही बातें हैं, देखते हैं आगे कैसे नॉर्मलाइज चीजें होती हैं। बाकी यहाँ पर हमारी गवर्नमेंट जो है वो जो कर्व है फ्लैट करना चाहती है कोविड नाइन्टीन का, यानी ये कहने का मतलब यहाँ पर ये जो माइग्रेंट वर्कर है उनकी हेल्प नहीं की जा रही है और माइग्रेंट वर्कर बहुत सारे लोग जो हैं आज के डेट में इन सब चीज़ों की चपेट में भी आ रहे हैं। तो देखते हैं सिचुएशन को कब तक नॉर्मलाइज यहाँ पर किया जाता है। तो ये है कुछ बातें इसके बारे में। आइए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले आप लोगों के सामने यहाँ पर एक आर्टिकल आएगा। ये आर्टिकल काफी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा आप लोग समझ लीजिए, चीजों को आप लोग अच्छे से जान पाएंगे। ये है यहाँ पर अपनी प्यारी कंट्री। यहाँ से अगर आप लोग थोड़ा सा ईस्टर्न साइड में जाएंगे तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा साउथ कोरिया, और ये ऊपर हो गया नॉर्थ कोरिया। एक और यहाँ पर न्यूज में रहेगा इसमें आर्टिकल में, ये है USA, ऊपर हो गया चाइना, और यहाँ पर इसको टच करने वाला नॉर्थ कोरिया को हो गया रसिया, ठीक है, और पड़ोस में हो गया जापान। तो आप लोग समझिए इन पर्टिकुलर एरिया के बारे में। तो जो आर्टिकल है यहाँ पर वो किसके बारे में बात कर रहे हैं? आर्टिकल यहाँ पर बात कर रहे हैं मेनली साउथ कोरिया के बारे में। साउथ कोरिया के बारे में बात कर रहे हैं, पर लेकिन साउथ कोरिया के साथ में जो बेसिक दिखाने की कोशिश की जा रही है वो नॉर्थ कोरिया भी न्यूज में रहेगा और डोनाल्ड ट्रंप साहब भी यहाँ पर न्यूज में रहेंगे। साउथ कोरिया और नॉर्थ कोरिया के बीच में एक लाइन है जिसको DMZ बोलते हैं, ठीक है। इसके बारे में भी डिटेल में आप लोगों को बताऊंगा, थोड़ा सा और जूम कर कर इसके बारे में हम लोग देखेंगे। पहले ये देखिए साउथ कोरिया हो गया, नॉर्थ कोरिया होगा। साउथ कोरिया की जो कैपिटल है वह प्योंगयांग और नॉर्थ कोरिया की जो कैपिटल है ये सियोल। इधर हो गया सियोल जापान। अगर बात करें कि कैसे यहाँ पर इकोनॉमी है तो ये साउथ कोरिया जो चलता है ये USA के हिसाब से चलता है, तो यहाँ पर कैपिटलिस्ट इकोनॉमी है, यानी कि एक तरीके से जो लोग हैं वो काफी डेवलप हैं। जैसे कंपनी सैमसंग जैसी जो कंपनी है ये साउथ कोरिया की ही कंपनी है। बहुत ज्यादा शिप बिल्डिंग इंडस्ट्री के बारे में बात करेंगे तो साउथ कोरिया बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। नॉर्थ कोरिया की बात करें तो ये कम्युनिस्ट कंट्री है, क्योंकि चाइना के हिसाब से काम करता है मैक्सिमम लार्ज स्केल पर। तो ये आज के डेट में कहीं भी जाएंगे, अगर ये टॉयलेट करने भी जाते हैं तो चाइना से पूछ कर जाते हैं। जितनी बार भी डोनाल्ड ट्रंप से मिलने गए उससे पहले चाइना पहुंच गए, तो चाइना इनके फूफा लगते हैं और डोनाल्ड ट्रंप इनके चाचा लगते हैं, तो चाचा से मिलने से पहले जो भतीजा है पहले फूफा के पास में जा रहा है। तो ये सिचुएशन आप लोगों को यहाँ पर नजर आएगी। अभी यहाँ पर क्या कंडीशन है? कंडीशन ये है कि जो चुनकर आए हैं अभी यहाँ पर साउथ कोरिया में ये लीडर चुनकर आए हैं, और जब से ये लीडर चुनकर आए हैं साउथ कोरिया और नॉर्थ कोरिया के जो रिलेशन है वो पहले के कंपेयर में थोड़ा अच्छे होने स्टार्ट हो गए हैं। तो फिर से ये काफी अच्छी मेजोरिटी में चुनकर आए हैं, तो अब चीजें कैसे चलेंगी उसके ऊपर एनालिसिस किया जा रहा है। उससे पहले आप लोग यहाँ पर इन चीजों को देख लीजिए। सबसे पहले ये लाइन जिसके बारे में मैंने बात की थी, जिसको आप लोग DMZ बोलते हैं, यानी कि इसको बोलते हैं यहाँ पर इसको बोलते हैं यहाँ पर डीमिलिटराइज जोन, ठीक है। तो डीमिलिटराइज यानी कि मिलिट्री नहीं रहेगी इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर में।
और इसको यहाँ पर मिलिट्री डिमार्केशन लाइन भी बोलते हैं, जो ये पर्टिकुलर लाइन है, और बाकी का जो ये एरिया है वो इसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। अलग अलग चार टनल हैं जिसमें यहाँ पर एंट्री की जा सकती है एक कंट्री से दूसरी कंट्री पर, और इनके बीच की ये तो एक वैसी लाइन होगी, पर मेन जो लाइन यहाँ पर बोली जाती है ये भी कई बार आप लोगों से पूछी जाती है, ये है यहाँ पर 38 पैरेलल। तो कई बार आप लोगों से क्वेश्चन बन जाता है कि 38 पैरेलल किस दो कंट्री के बीच में है, तो ये याद रखिएगा ये साउथ कोरिया और नॉर्थ कोरिया के बीच में है। कुछ दिनों पहले यहाँ पर इस पर्टिकुलर एरिया में डोनाल्ड ट्रंप और किम जोंग उन मिले थे, और अभी यहाँ पर यहाँ पर किम जोंग उन और जो मून साहब हैं साउथ कोरिया के, ये दोनों मिले थे, ठीक है। तो मून ऊन, तो ये इनके नाम है, काफी <laughs> इंटरेस्टिंग लगते हैं। तो यहाँ पर ये दोनों पर्सनैलिटी जो है बेसिकली जो काफी लंबे समय से वॉर चल रही थी साउथ कोरिया और नॉर्थ कोरिया के बीच में, यहाँ पर ये माना जाता है कि एक ऐसी वॉर जो कि काफी पहले स्टार्ट हुई थी नाइनटीन फिफ्टीज में और अब तक चली हुई आ रही थी, अब तक इसको एक तरीके से उन्हें बोलते हैं पूर्ण विराम देना, प्रॉपर वे में उसको पूर्ण विराम नहीं दिया गया। तो सबसे लंबे समय तक वॉर चलने वाली अगर कोई है तो वो आप लोग साउथ कोरिया और नॉर्थ कोरिया की लड़ाई का नाम दे सकते हैं। अभी साउथ कोरिया के जो प्रेसिडेंट हैं मून जे इन, तो वो जीत कर आए शानदार थम्स अप मेजोरिटी के साथ में, वो भी उस टाइम पर जब ऑल ओवर वर्ल्ड जो है वो कोरोना वायरस से जूझ रहा है, तो ऐसे टाइम पर इलेक्शन होना ये काफी एक विचित्र बात आप लोग बोल सकते हैं, और वो भी अच्छे से इलेक्शन होना शांति के साथ में। तो 15 अप्रैल को यहाँ पर जो इलेक्शन थे वो थे, और इसके साथ में जो मून जो मून जे इन है ये जीत कर आ गए। तो पार्लियामेंट्री की जो यहाँ पर इनकी जो विक्ट्री हुई है कोविड नाइनटीन को साइड में चलते चलते, इसी के साथ में अब देखने वाली बात यह बोली जा रही है कि कुछ आगे पीस डील बढ़ने के चांसेस ज्यादा हो सकते हैं। डिस्पाइट हेल्थ क्राइसिस यहां पर अच्छे से यहां पर इलेक्शन कंडक्ट कराए गए, तो वो कंट्री जो कोविड नाइनटीन का ध्यान में रखते हुए अपनी कंट्री में इलेक्शन नहीं करा रहे हैं, चीजों को पोस्टपोन कर रहे हैं, डिक्टेटरशिप करने की कोशिश कर रहे हैं, उन कंट्री के लिए एक उदाहरण है कि अगर कोई चाहे तो काम कर सकता है, तो उनके लिए यहां पर यह बात बोली गई है। अगर बात करें जिस तरीके से जो टर्नआउट देखने को मिला आज के डेट में, वो कहीं ना कहीं काफी लंबे समय से यहाँ पर जो इकोनॉमिक करप्शन और इसी के साथ में स्लो इकोनॉमी तो चली रही है, तो वो सारी चीजें प्रोटेस्ट भी देखने को मिले थे कंट्री में, वो सारी चीजें अब यहाँ पर जो प्रेसिडेंट जो यहाँ पर मून जे इन है इनके सामने एक तरीके का चैलेंज भी है कि कैसे यहाँ पर ये इसको टैकल करके चलेंगे, और इसी के साथ में नॉर्थ कोरिया के साथ में कैसे वो फिर से अपनी एक नई अप्रोच लेकर चलते हैं ताकि जो सिचुएशन है उसको हैंडल किया जाए। रीजन क्या है? रीजन ये इनके पास में मेजोरिटी है, तो ये कुछ भी अगर लेजिस्लेशन पास कराना चाहते हैं अपनी पार्लियामेंट में तो पास करा सकते हैं, कोई ज्यादा प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। तो डिजायर ये है कि कैसे नॉर्मलसी लाई जाए नॉर्थ कोरिया के साथ में, और कैसे यहां पर जो चीजें हैं बिजनेस एक्टिविटी वो सारी क्रॉस बॉर्डर डिसरप्शन है उनको भी स्टार्ट किया जाए, तो काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं अब ये यहां पर। अगर बात करूं किम जोंग उन के बारे में, तो किम जोंग उन यहां पर डीम जो यहां पर डीमिलिटराइज जोन में पहली बार नहीं है कि यहां पर इसके बारे में बात की जा रही है। 2018 में यहां पर जो मून जे इन है ये किम जोंग उन के साथ मिले डीमिलिटराइज जोन में। तो उस टाइम पर जब मैंने आप लोगों को ये पिक्चर भी दिखाई है, आप लोग देखते हैं।
जब यहाँ पर ये इस पर्टिकुलर एरिया में आकर मिले तो ये माना गया कि एक हिस्ट्री क्रिएट हो गई, काफी लंबे समय से जो चीजें चल रही थी अब यहाँ पर वो रुक पाएगी, अब चीजें आगे बढ़ पाएंगी। इसी के साथ में आप लोगों को बताएं, यहाँ पर उस टाइम पर जब दोनों की मीटिंग की बात हो रही थी, डोनाल्ड ट्रंप और किम जोंग उन की, कई सारे जो मिलिट्री ऑपरेशन है वो भी यहाँ पर जो USA है और साउथ कोरिया के द्वारा उनको कैंसिल कर दिया गया ताकि जो चीजें हैं वो नॉर्मलाइज की जा सके। उसी के साथ में आज की डेट में अगर आप लोग बात करते हैं फिर भी जो रिलेशन है वो नॉर्मल नहीं है, क्योंकि जो कोरियन वॉर चल रही है वो 1950 से चल रही है और 1950 से कहीं ना कहीं साउथ कोरिया को सपोर्ट करता हुआ आ रहा है USA और नॉर्थ कोरिया को रसिया और चाइना कहीं ना कहीं सपोर्ट करते हैं, जिसके चलते सिचुएशन देखने को मिलती है। अभी यहां पर बोला गया कि आप लोगों को यहां पर पेनिसुलर जो है यहाँ पर साउथ कोरिया पेनिसुला, पेनिसुला एक ऐसा एरिया बोलते हैं जो तीन साइड से पानी से घिरा होता है, तो इसको कोरिया पेनिसुला बोलते हैं, जिसमें नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया दोनों आते हैं, क्योंकि तीन साइड से पानी से घिरा हुआ है यहाँ, ठीक है। आप लोग अगर ध्यान से देखेंगे तो हमारी कंट्री का जो ये एरिया है इसको हम लोग इंडियन पेनिनसुला बोलते हैं, तो तीन साइड से पानी से घिरा हुआ है, तो उसी तरीके से आप लोग इसको कंपेयर कर सकते हैं। तो जो बेसिक कंडीशन यहाँ पर यह है कि इसको डीन्यूक्लियराइज किया जाए, तो यहाँ पर आज के डेट में नॉर्थ कोरिया के पास भी न्यूक्लियर पावर है और साउथ कोरिया के पास भी न्यूक्लियर पावर आप लोग बोल सकते हैं इनडायरेक्ट वे में, क्योंकि USA उसको सपोर्ट कर रहा है। तो USA के पास में न्यूक्लियर पावर है तो कुछ भी जरूरत पड़ती है तो साउथ कोरिया तक चीजें आराम से पहुंच सकती है। तो न्यूक्लियर टेस्ट पर नॉर्थ कोरिया ने यह बोला कि हम लोग यहाँ पर इस पर जो एक तरीके से इसको रोकेंगे, पर लेकिन उनकी कुछ शर्तें हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पर ये मिले शर्त को पूरा करने के लिए फरवरी महीने में 2019 में हनोई में सेकंड मीटिंग थी ये। जो सेकंड मीटिंग हुई यहाँ पर ये बीच में छोड़कर भाग गए। जिस होटल में ये मिल रहे थे उस होटल में इन्होंने लंच भी नहीं किया, यानी कि भूखे ही निकल लिए, इतना गुस्सा हो गया एक दूसरे से। <laughs> इससे पहली जो मीटिंग हुई थी सिंगापुर में, सिंगापुर में यहाँ पर एक आइलैंड है जिसपे ये मीटिंग हुई थी, वो आइलैंड भी कई बार क्वेश्चन में पूछा गया, ठीक है। आप लोगों को पता होना चाहिए उस आइलैंड का नाम एस से बनता है, नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए उस आइलैंड का क्या नाम था जहां पर दोनों लीडर मिले थे। तो ये जून 2018 मिले, कई सारे प्रोमिस किए गए कि आगे मिलेंगे, पर लेकिन जिस तरीके प्रोमिस किए गए और जैसी सिचुएशन देखने को मिली, डेडलॉक फिर भी कंटिन्यू है, कोई कोई अच्छी चीज देखने को मिले। पहली मीटिंग हालांकि अच्छी थी, पर दूसरी मीटिंग तो बिल्कुल ही खत्म हो गई बीच में ही। रीजन क्या था? रीजन यहां पर दोनों की अलग अलग कंडीशन है। पोंगयांग ये चाहता है कि वो यहां पर, यानी कि पोंगयांग बोलो तो मतलब समझिए नॉर्थ कोरिया, नॉर्थ कोरिया यानी कि किम जोंग उन ये चाहते हैं कि अगर उनके ऊपर से इकोनॉमिक सैंक्शन हटा दिए जाए तो वो यहां पर अपनी न्यूक्लियर टेस्टिंग फैसिलिटी में कमी लाएंगे, यानी कि उसको घटाएंगे। डिफरेंस समझने की कोशिश कीजिएगा, कंफ्यूज नहीं होना है। नहीं कि नॉर्थ कोरिया ये चाह रहा है कि अगर उनके ऊपर से इकोनॉमी के सैंक्शन हटा दिए जाएं तो वो न्यूक्लियर टेस्ट करना बंद कर देंगे। अब USA क्या चाहता है? USA ये चाहता है कि जो नॉर्थ कोरिया के अंदर न्यूक्लियर टेस्ट की साइट है उनकी एक्सेस मिले यहां पर इनको, यानी कि ये वहां पर जाकर देखें, तब जाकर यहां पर ये यहां पर रिलैक्सेशन करेंगे सैंक्शन के अंदर में।
यानी कि दोनों है बात जो है एक अलग अलग तरीके की थोड़ी सी डिफरेंस है यहाँ पर। पहले वाले ये बोल रहे हैं कि पहले सैंक्शन हटाओ, हम लोग तब स्टेप उठाएंगे। दूसरे वाले ये बोल रहे हैं कि पहले आप लोग स्टेप उठाओ, थोड़ा सा हम लोग को वहां पर जाने का रास्ता दो, हम लोग तब सैंक्शन हटाएंगे। तो इसके बीच में दोनों की रस्साकसी चल रही है और कोई बात यहाँ पर नहीं बनी। अब यहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप के पास में तो टाइम नहीं है क्योंकि अभी कोविड नाइनटीन की चपेट में है, फिर आगे चलकर इलेक्शन की चपेट में आएंगे, तो इन फालतू की चीजों के लिए उसके पास में टाइम नहीं है। पर लेकिन अगर बात करें मून जे इन के बारे में, तो उनके पास में अच्छा खासा टाइम है, अच्छी खासी मेजोरिटी है, तो इस सिचुएशन को वो नॉर्मलाइज कर सकते हैं अगर वो चाहे तो। तो एक तरीके से यहाँ पर एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, इसको यूज करना चाहिए। कहीं ना कहीं आप लोग बोल सकते हैं कि रे ऑफ होप यानी कि आशा की एक किरण नजर आ रही है। तो देखते हैं सिचुएशन को कैसे नॉर्मलाइज किया जाता है। तो डोनाल्ड ट्रंप तो अपने फायदे के बारे में सोचेंगे, तो हम तो यहाँ पर नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया को डोनाल्ड ट्रंप के साथ में ज्यादा बहस नहीं करनी चाहिए, बात नहीं करनी चाहिए, अपने आप ही मिलकर कुछ चीजों का सोल्यूशन कर लेना चाहिए। ठीक है, तो ये है इसके बारे में आर्टिकल। आगे चलता हूं नेक्स्ट आर्टिकल में घुसने से पहले आप लोगों के सामने एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिएगा, काफी अच्छा क्वेश्चन है और कई सारे बच्चे इतना शानदार आंसर लिख रहे हैं, मजा आ जाता है। मतलब कितना प्यारा प्यारा आंसर लिखा जा रहा है कई सारे बच्चों के द्वारा, ये देखने से लगता है कि वो लंबे समय से प्रैक्टिस कर रहे हैं कॉन्टिन्यूसली। तो इस तरीके से जो प्रैक्टिस करेगा वही सीखेगा, जो प्रैक्टिस नहीं करेगा वो नहीं सीखेगा। ठीक है, तो फिर से वही बोलूंगा, माँ के पेट से कोई सीख के नहीं आता है, आंसर जरूर लिखा कीजिए। आंसर आप लोग या तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और या फिर फेसबुक पर जाकर लिख सकते हैं। लिंक जो उसका फेसबुक का है वो भी आप लोगों को प्रोवाइड करा देता हूं। और कम से कम डेढ़ सौ से दो सौ डेली मिनिमम क्वेश्चन पोस्ट किए जाते हैं वहां पर ऑब्जेक्टिव टाइप, जो कि हर एक एग्जाम में आप लोगों को फायदा पहुंचाते हैं, तो उनका भी आंसर आप लोग दिया कीजिए, तो ये आप लोगों के फायदे के लिए ही है। ठीक है, बाकी और भी बहुत सारी उल्टी सीधी चीजें आती हैं, उनको मैं अप्रूव नहीं करता हूं। फिर भी अगर आप लोगों को लगता है कोई अप्रूवल हो जाता है तो उसको रिपोर्ट किया कीजिए। कोई गंदा कमेंट करता है वो भी आप लोग एकदम रिपोर्ट कीजिए, तो उसको जल्दी ही उसको हटा दिया जाएगा। यानी कि लास्ट चौबीस घंटे के अंदर अंदर वो इंसान भी हो सकता है ग्रुप में न रहे अगर कोई ऐसी हरकतें करेगा, क्योंकि आज की डेट में साढ़े तीन सौ के करीब बच्चे ऐसे हैं जो कि उल्टी सीधी हरकतें करने के कारण ब्लॉक किए गए हैं अब तक, उससे भी ज्यादा ही होंगे मुझे लग रहा है। तो इस तरीके से आज के डेट में उस ग्रुप में पचास हजार के करीब आदमी होने वाले हैं। तो जो पचास हजार हैं उनको अगर फायदा हो तो साढ़े तीन सौ अगर यहाँ पर जो बर्बाद आदमी थे, कुछ ऐसे भी थे फालतू के चीजें उल्टी सीधी चीजें पोस्ट कर रहे थे, तो कुछ भी ऐसा लगता है पढ़ाई के अलावा आप लोगों को लगता है मेरे से भी कुछ गलती से अप्रूवल हो गया है, तो उसको भी आप लोग रिपोर्ट कर सकते हैं। अगर दस से ज्यादा बच्चे किसी भी पोस्ट को रिपोर्ट कर देंगे, मैं उस पोस्ट को एकदम रिमूव कर दूंगा, और किसी भी गलत इंसान को रिपोर्ट कर देंगे तो उस इंसान को भी ग्रुप से हटा दिया जाएगा अगर दस बच्चे उसको रिपोर्ट कर देंगे। गाली गलोच अगर कर रखी है तो एक दो ही रिपोर्ट कर दो तब भी हटा दूंगा मैं, अगर गाली गलोच किसी ने कर रखी है। ठीक है, तो ग्रुप में अच्छे से आप लोग अपना एक माहौल बनाए रखिए। क्वेश्चन यहाँ पर ये जो वुमेन होती है वो ज्यादा रिस्क रहता है एक्सपोजर का, अगर ये कोविड नाइनटीन, कोविड नाइनटीन को आप लोग यहाँ पर ऐसा नहीं कोविड नाइनटीन ही लेना है, यहाँ पर आप लोग हो सकता है मान लीजिए सुनामी आई थी उसके बारे में बात की जाए, केरला की बाढ़ आई थी उसके बारे में बात की जाए, कोई और महामारी आ गई, ठीक है, उसके बारे में बात की जाए, तो यहाँ पर ऐसा नहीं है कि कोविड नाइनटीन के बारे में ही क्वेश्चन पूछा जाएगा। किसी भी आप लोग बोल सकते हैं कोविड नाइनटीन कोई पेंडेमिक लिख देंगे यहाँ पर, कोई महामारी, ठीक है, तो उसकी वजह से जो आज के डेट में जो वुमेन है वो उनके ऊपर सबसे ज़्यादा इंपैक्ट पड़ता है। अगर उनकी हेल्थ के बारे में बात करें तो भी, और सोसाइटी के इंपैक्ट के बारे में बात करें तो वो भी। तो इसके ऊपर आप लोगों को कमेंट करना है। कमेंट कैसे करना है वो अभी आप लोगों को आर्टिकल के अंदर देखने को मिल जाएगा, क्या क्या बातें बताई जा रही है। सबसे पहले तो आप लोग यहाँ पर यह समझिए कि आज की डेट में जिस तरीके से जो वायरस है वो निकल कर आया, तो जिस तरीके से आउटब्रेक हो रहा है, मतलब पाँच पाँच छः छः सात सात लाख जो केस कंट्री में देखने को मिल रहे हैं, तो काफी बड़ा इंपैक्ट पड़ रहा है ऑल ओवर वर्ल्ड में। इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से, सोशल एक तरीके सोसाइटी के पॉइंट ऑफ व्यू से, साइकोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से इकोनॉमी बर्बाद हो रही है, सोसाइटी में कंडीशन आप लोग देख रहे हैं कैसी हो रही है, और लोगों की साइकोलॉजी जो है वो भी कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा इंपैक्ट पड़ रही है, क्योंकि जो लोग ठीक होकर आ जा रहे हैं उनसे भी लोग बात करने के लिए तैयार नहीं है। तो ऐसी सिचुएशन आप लोग यहाँ पर देखते हैं। तो इस टाइम पर क्या सिचुएशन यहाँ पर होनी चाहिए, क्या काम हम लोग को करना चाहिए, तो उसके ऊपर फोकस देने की जरूरत है। तो क्या क्या बातें की जा रही है, सबसे पहले तो यही है कि देखिए आज की डेट में जो ये सिचुएशन होती है वुमेन भी उसमें बहुत लार्ज स्केल पर इंपैक्ट पड़ती है। यानी कि एड्रेस करना, अगर कोई ऐसे जो कैटास्ट्रोफिक अगर कोई ऐसी कोई एपिसोड होता है तो उसको किस तरीके से लेकर चलना है, क्या क्या चीजें एड्रेस करनी है। जैसे उदाहरण के तौर पर समझाने की कोशिश की जा रही है, जैसे कि यहां पर बात करें अगर क्राइसिस और जेंडर के बारे में, 2004 की यानी कि 2004 की सुनामी आई। सुनामी जो होती है एक तरीके की ऐसी पानी की लहर होती है जो कि पूरी की पूरी कंट्री को कंट्री को भी, या फिर आप लोग बोल सकते हैं छोटी छोटी कंट्री या फिर कोस्टल एरिया के पूरे पूरे शहर को बहा कर ले जाती है। और स्पीड जो रहती है इतनी हाई रहती है कि कुछ नहीं टिक पाता है इसके सामने। सब कुछ एक तरीके से ऐसा होता है जैसे आप लोग बोले कि आप लोग एक नहीं है कि जैसे किसी पर्टिकुलर एरिया में एक बाल्टी पानी डाल दे जहां पर चींटी है तो चींटी जैसे बहाकर चली जाती है, ऐसे ही यहाँ पर ये कंडीशन आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो सुनामी 2004 की जब आई थी उस टाइम पर 2 लाख के करीब लोगों पर इंपैक्ट पड़ा था। तो उस टाइम पर वन बाई फोर्थ के करीब जो वुमेन है वो काफी प्रॉब्लम में यहां पर आ गई थी। एक तरीके से यहां पर अगर आप लोग समझें, अगर कोई इंसान प्रॉब्लम में पड़ जाता है, बीमार पड़ जाता है, हालत खराब होती है, तो जो केयर गिवर का काम करते हैं, यानी कि एक तरीके से जो उनका ध्यान रखने का काम किया जाता है वो वुमेन के द्वारा ही काम किया जाता है। यानी कि अगर कोई भी लव्ड वन या किसी को प्रॉब्लम हो गई है तो वुमेन काम करती है। और सबसे बड़ी बात यह है, कहीं बाढ़ आ रही है, कहीं सुनामी आ रही है, ऐसी सिचुएशन देखने को मिलती है, वुमेन को स्किल्ड नहीं रहती है कि वो तैर सकें या फिर चढ़ सकें कहीं पर लोगों को बचाने के लिए। तो एक तरीके से ऐसी सिचुएशन में भी जो वुमेन है वो बहुत बड़ा रोल प्ले करती हैं। ये देखिए कि यहाँ पर उनके पास में कोई स्किल भी नहीं है कि यहाँ पर डूबते हुए तैरते हुए एक तरीके से तैर कर बचाएं, पर फिर भी सबसे बड़ा जो काम रहता है वो इन्हीं का रहता है। ड्यूरिंग सुनामी के बारे में अगर हम लोग बात करते हैं तो बहुत सारी डिफिकल्ट चीजें देखने को मिली। उस टाइम पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये निकलती है कि जो एब्यूज यानी कि एक तरीके से गाली गलौच और जो मारपीट की जाती है मैन के द्वारा, वो एक अलग से निकल के आती है। क्यों? क्योंकि एक तो घर नहीं है, ऊपर से कोई कमाई भी नहीं है, तो एक तरीके से गुस्सा जो निकलता है वो भी यहाँ पर वुमेन को ही झेलना पड़ता है। इसी के साथ में मान लीजिए अगर कोई पर्टिकुलर इंसान है वो तंबू में रह रहा है, किसी कैंप में रह रहा है, तो कैंप में इंसान कहीं पर भी उठकर कहीं पर भी टॉयलेट कर लेता है, कहीं पर भी अपना जो भी उसको करना होता है कर लेता है। पर लेकिन वुमेन के लिए एक प्रॉपर हाइजीन की जरूरत होती है, वो अलग से इन्फेक्टेड हो जाती हैं। अगर वैसे तो नहीं वुमेन कहीं पर भी बैठकर टॉयलेट कर सकती हैं। तो इस तरीके से इनएडुकेट सैनिटेशन फैसिलिटी जो देखने को मिलती है वो भी बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। यानी कि जो चैलेंज लोगों के लिए चैलेंज होता है नॉर्मल तरीके से, वुमेन के लिए वो और बड़ा चैलेंज बन जाता है, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। इंसान कहीं पर भी जरा सी देर में नहा सकता है खड़ा होकर, पर वुमेन के लिए वो भी चीजें पॉसिबल यहाँ पर नहीं हो पाती हैं। तो ये सिचुएशन आप लोग देखते हैं। तो इस तरीके से वुमेन जो है पोस्ट कैलामिटी और ज्यादा प्रॉब्लम में आ जाती है। एक तो केयर करना होता है, जॉब खत्म हो चुकी होती है और कोई नई अपॉर्चुनिटी सामने नहीं होती है, तो इसलिए ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो सबसे ज्यादा पड़ती है वो वुमेन के ऊपर पड़ती है। नेक्स्ट अगर मैं यहां पर बात बोलूं तो वो है अगर एक मेल है और एक फीमेल है, यानी कि एक यहां पर मैन है और एक वुमेन है, उनको अगर यहां पर बात करें वेज के बारे में तो वुमेन को कम सैलरी दी जाती है उसी काम के लिए और मेल को ज्यादा सैलरी दी जाती है उसी काम के लिए। जब यहां पर कोई ऐसी महामारी बन जाती है तो सबसे पहले वुमेन को रास्ता दिखाया जाता है, यानी कि वुमेन की जॉब, जॉब जाती है और जॉब क्या जाए, वुमेन वैसे भी सबसे पहले जॉब छोड़ती है। क्यों? क्योंकि उसको अपना घर भी देखना होता है, घर पर बच्चे रहते हैं, हस्बैंड रहता है, तो ये एक अलग से प्रॉब्लम यहां पर निकल कर आती है। यानी कि जो प्रॉब्लम लोगों के लिए होती है वुमेन के लिए वो और ज्यादा प्रॉब्लम बन जाती है। केरला के बारे में अगर मैं आप लोगों से बात करूं, केरला में बाढ़ आई 2018-19 में, तो हजारों जो लोग थे वो रिलीफ कैंप में जाकर रहने के लिए मजबूर हो गए। तो एक तरीके से उनकी रोजी रोटी चली गई, जो एड दे रही थी एजेंसी, यानी कि एक तरीके से खाना पीना कुछ प्रोवाइड करा रही थी, तो वो चीजें यहां पर देखने को मिल रही थी। अब जब फूड यहां पर एक तरीके से बनाने की बात आती है तो बहुत सारी रसोई जो थी वो डिस्ट्रॉय हो गई। अब उनको ओपन में बैठकर खाना बनाना है, वहां पर हवा भी चल रही है, वहां पर ईंधन के लिए उनके पास में फैसिलिटी नहीं है और भी कोई चीजें नहीं है, और ऊपर से खाना बर्बाद बने, खाना कुछ अच्छा ना बने तो भी गाली पड़े कि खाना क्या बना दिया, क्या कर दिया। तो इंसान को जो प्रॉब्लम झेलनी पड़ती है उसके कंपेयर में जो वुमेन को डबल ट्रिपल टाइम प्रॉब्लम झेलनी पड़ती है अपने डे बाय डे की जिंदगी को भी नॉर्मली जीने के लिए ऐसी कंडीशन में। तो ये सिचुएशन आप लोग बोल सकते हैं। तो इस तरीके से ये तो वो चीजें हैं जो कोई नोटिस ही नहीं करता है। नमक ज्यादा हो गया, मिर्च ज्यादा हो गया, थप्पड़ मार दिया उठाकर, यानी कि जो इंसान है वो हैवान बन जाता है और अपनी जाग अपनी जागीर समझने लगता है। मैं कल की एक बात बता, कल नहीं अभी शायद एक दो दिन पहले था, हालांकि मैं डायरेक्टली नहीं देखता, कुछ यूट्यूब पर आता है तो मैं उसको देख लेता हूं रिकमेंडेशन में। महाभारत का सीन देख रहा था जब यहां पर ये जो द्रौपदी का चीरहरण होता है तो उस टाइम पर एक काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है और वो एक तरीके से आज के डेट में भी क्वेश्चन मार्क है कि जब द्रौपदी का जब द्रौपदी को हारा गया पांडव के द्वारा तो क्या यहां पर उनके पास में ये पावर थी कि यहां पर एक औरत जो है वो उनकी प्रॉपर्टी है उसको भी दांव पर लगा रहे हैं। आज की डेट में भी ये चीजें एक क्वेश्चन मार्क लगाती है। आज की डेट में भी वुमेन को अगर कोई हस्बैंड है तो वो अपनी प्रॉपर्टी समझता है, ये इस तरीके से नहीं होना चाहिए। उस टाइम पर भी वहां पर यही बात बोली गई बार बार कि क्या मैं इन लोगों की प्रॉपर्टी हूं कि मुझे दांव पर लगा दिया, तो यही बात बोली गई बार बार पांचाली के द्वारा। और यही बात उन्होंने विभीषण से पूछी, मतलब सबसे यही बातें, सॉरी विभीषण नहीं, जो पितामह थे, ठीक है, भीष्म से, तो यही बातें उन्होंने वहां पर राजा से पूछी, धृतराष्ट्र जो अंधे राजा थे, ठीक है, तो सबसे ये बातें पूछी, पर लेकिन किसी के द्वारा आंसर वहां पर नहीं दिया गया। यानी ये कंडीशन ये है कि क्या वुमेन जो होती है वो अपने हस्बैंड की प्रॉपर्टी होती है कि वो जो चाहे जैसे चाहे उसको ट्रीट कर सकता है। तो ऐसा अगर होता होता अगर ऐसा आप लोग मानते हैं तो इसका वाइस वर्सा भी पॉसिबल होना चाहिए कि हस्बैंड भी जो होना चाहिए वो अपनी जो वाइफ है उसकी प्रॉपर्टी होना चाहिए, अब वाइफ भी जैसे चाहे वैसे ट्रीट कर ले, पर लेकिन वाइस वर्सा पॉसिबल नहीं है, यहां पर यह पॉसिबल है। तो ये जो कंडीशन है ये महाभारत के टाइम से आज की डेट में भी आप लोगों को देखने को मिलेगी। हर टाइम यहां पर वुमेन को अपने आप को प्रूफ करना पड़ता है। रामायण में भी आप लोगों ने देखा होगा जब सीता है उसको खुद को प्रूफ करना पड़ा तो उसने एक तरीके से अपने आप को उसमें समाधि में जला लिया, ठीक है, यानी कि यानी कि तुम रावण के पास में रहकर आई हो, क्या तुम पवित्र हो। तो ये सारी चीजें कहीं ना कहीं जो हमारी मैथोलॉजी है वहां से भी आप लोगों को ये चीजें देखने को मिलती है। तो वो फंडे आज तक भी चले हुए आ रहे हैं। तो किस तरीके से वुमेन को प्रॉपर्टी, इसीलिए बोला जाता है कि अपनी जो बेटी है उसको पढ़ाओ ताकि कल को जाकर कोई उसको अपनी प्रॉपर्टी ना माने। अगर बात करें तो कम से कम इक्वली दोनों मिलकर काम करें, ऐसा नहीं है कि वो उसको अपनी जायदाद समझने लगे। इशू और भी कई सारे जो फेस किए जा रहे हैं आज के डेट में पेंडेमिक नाइन, जो पेंडेमिक नाइनटीन है यानी कि कोविड नाइनटीन के चलते, तो बहुत अगर जेंडर की बात की जाए, जैसे अगर आप लोग बात करें डेथ स्टेटिस्टिक्स में, अगर यहां पर आज के डेट में आप लोग देखेंगे तो जो ज्यादा इंपैक्ट पड़ता है इस टाइम पर, तो एक अलग ही तरीका इंपैक्ट यहां पर वुमेन पर देखने को मिलता है। सबसे बड़ी एक एक कर कर चीजें देखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा 70% जो वुमेन है वो आज के डेट में वर्ल्ड वो आज के डेट में वर्ल्ड हेल्थ में वर्क है। खासकर अगर नर्सिस की भी बात करें तो ये 80% के लगभग देखने को मिलता है। यानी कि अगर कल को कोई बीमारी होती है तो सबसे पहले ये नर्स मारी जाएंगी क्योंकि ये उस चीज को टैकल करती है। वनरेबल जो ग्रुप है हेल्थ वर्कर, उनको कोई अच्छे से यहाँ पर चीजें भी इंश्योर नहीं की जाती है, उनकी सेफ्टी वगैरह उनको कोई ढंग से चीजें प्रोवाइड नहीं की जाती है, जबकि डॉक्टर को सारी चीजें प्रोवाइड कराई जाती है, तो सबसे ज्यादा प्रॉब्लम फेस करती हैं। मिलियन प्लस यानी कि 10 लाख से ज्यादा हमारी कंट्री में आशा वर्कर हैं जिनको एक्रीडेटेड सोशल हेल्थ एक्टिविस्ट, एक्टिविस्ट बोलते हैं आप लोग। ये जो है हमारी कंट्री के जो हेल्थ सिस्टम है उसका इंटीग्रल पार्ट है, ग्राउंड लेवल पर काम करती हैं, तो इनके ऊपर कई सारे अटैक किए जाते हैं जब ये ड्यूटी पर होती हैं, तो वो भी बातें हैं, तो इनकी भी सेफ्टी होनी चाहिए, तो वो भी ढंग से देखने को नहीं मिलती है। अगर दोनों काम करते हैं यानी कि मेल और फीमेल दोनों पार्टनर काम करते हैं, तो मान लीजिए मेल है काम करके आया, फीमेल भी काम करके आई, यानी कि एक तरीके से आदमी और औरत दोनों काम पर जाते हैं। जब काम करके आते हैं तो आदमी तो बोलता है बहुत काम कर दिया अब मैं एंजॉय करता हूं, औरत क्या करती है फिर आएगी घर में खाना बनाएगी, बर्तन वर्तन देखेगी, बच्चों को देखेगी, तो उसका काम आके और ज्यादा बढ़ जाता है वहां से आने के बाद में। जिसको जो मेल है यानी कि जो आदमी है वो बोलता है मैं बहुत काम करके आया हूं, तो वुमेन उसका डबल और ट्रिपल टाइम काम करती है यहां पर नजर आती है, और उसके उस काम को कोई इंपॉर्टेंस भी नहीं दी जाती है। ये माना जाता है कि ये तो इसी का काम है, इसी की रेस्पॉन्सिबिलिटी है, तो और ज्यादा मेंटल प्रेशर देखने को मिलता है, साइकोलॉजिकली वुमेन काफी इंपैक्टेड होती है। इसीलिए बोला जाता है कि एक अच्छा हस्बैंड अगर अपनी वाइफ को सपोर्ट करता है तो यहां पर कहीं ना कहीं वो काफी कुछ काम कर कर ले जाती है। वुमेन इसीलिए बोला जाता है कि डिसीजन मेकिंग में, मैनेजमेंट में काफी अच्छी होती है, क्योंकि ऐसे ऐसे प्रेशर में भी वो चीजों को मैनेज करती है। डोमेस्टिक वायलेंस झेलने पड़ते हैं, डिप्रेशन झेलना पड़ता है। अगर बात करें वर्क पर जहां काम करने जा रही है वहां भी गिद्ध जैसी नजर उनको देखती रहती है हर टाइम, यानी कि वहां पर भी वो सेफ नहीं है, घर पर सेफ नहीं है, अगर बाहर चले जाए तो वहां पर सेफ नहीं है कि टाइम पर घर से आना, और अगर इवन वर्क करने जाए तो वहां पर भी सेफ नहीं है। तो वुमेन को तो अपनी जिंदगी जो है वो अलग ही तरीके से जीनी पड़ती है, ऐसी कंडीशन सोसाइटी में है। हालांकि कुछ चीजें चेंज हो रही हैं पर लेकिन अब तक उस लेवल पर चेंज नहीं हुई ताकि सैल्यूट कर सकें कि हाँ एक अच्छा माहौल बन सका है। अगर बात करें यहाँ पर 2015-16 का नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे के हिसाब से तो 30% जो वुमेन है आज के डेट में, ये यहाँ पर अगर बात करें तो 15 से लेकर 49 की एज के बीच में डोमेस्टिक वायलेंस फेस करती हैं 30% वुमेन, 100 में से 30% वुमेन के साथ में प्रॉब्लम होती है। नेशनल कमीशन फॉर वुमेन के द्वारा पांच सौ सतासी कंप्लेन अभी यहाँ पर जो क्राइम अगेंस्ट वुमेन देखने को मिली, तो इनमें से डोमेस्टिक वायलेंस की जो थी यहाँ पर ये, ये यहाँ पर दो सौ उनतालीस केस जो थे, यहाँ 239 जो केस थे ये डोमेस्टिक वायलेंस के थे। तो ये जैसे यहाँ पर एक तरीके से घर में लोग बोलते हैं पास में रह रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं, अपनी फैमिली के साथ में रह रहे हैं, पर लेकिन वुमेन अलग से प्रॉब्लम यहाँ पर झेल रही है। तो इस तरीके से यहाँ पर जो जेंडर में जो डिस्पैरिटी देखने को मिल रही है ये सही नहीं है। इसी के साथ में अगर फोन किया जाता है इनके द्वारा, जो नर्सेज वगैरह वहां पर होती हैं वो भी वेल ट्रेन नहीं होती हैं, उनको कोई अच्छा सजेशन या फिर उनको अच्छी सपोर्ट नहीं दे पाती हैं, तो ये एक अलग से प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो वुमेन जो है हर तरीके से यहाँ पर एक कहीं ना कहीं प्रॉब्लम देखने में रहती है। अगर इसी के बारे में बात करें तो एक अच्छा पॉइंट आप लोग ऐड कर सकते हैं यहाँ पर, यह है यहाँ पर जेंडर इक्वलिटी के बारे में बात की जाती है। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का पांचवा जो पार्ट है ये जेंडर इक्वलिटी के बारे में बात करता है, तो ये होनी चाहिए कम से कम, और खासकर जहां पर गरीबी और भुखमरी होती है वहां पर ये काफी कम आप लोगों को देखने को मिलती है। ठीक है, तो एक अच्छा आंसर आप लोग लिख सकते हैं, सारी चीजें आप लोगों के सामने। आइए नेक्स्ट आर्टिकल की ओर चलता हूं। नेक्स्ट आर्टिकल जो बात करें यहाँ पर, ये बात करें एफडीआई के बारे में। एफडीआई को शॉर्ट फॉर्म में एफडीआई और फुल फॉर्म में फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट बोला जाता है, यानी कि बाहर से कोई इन्वेस्टमेंट आता है उसके बारे में बात की जाती है। पहले तो आप लोग इसको समझिए ज्यादातर किस तरीके से यहाँ पर इन्वेस्टमेंट आता है। तो दो तरीके होते हैं, एक तो बोलते हैं ऑटोमेटिक रूट और दूसरा बोलते हैं गवर्नमेंट रूट, यानी कि गवर्नमेंट के थ्रू यहाँ पर जो अप्रूवल किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर जो ऑटोमेटिक रूट आते हैं, यहाँ पर ये पर्टिकुलर रूट आते हैं यहाँ पर, जो कि RBI के द्वारा यहाँ पर नॉर्मली 30 डेज के अंदर यहाँ पर इशू किया जाता है, यानी कि RBI को रिक्वायर होता है कि नोटिफाई किया जाए। ऐसा नहीं है कि बहुत ज्यादा ऐसा यहाँ पर कोई कंपल्सेशन रहती है, तो आफ्टर तो विद इन 30 डेज, यानी कि अपना काम स्टार्ट कर सकते हैं 30 डेज के अंदर अंदर RBI को नोटिफाई कर दिया जाए कि फॉरेन के इतने सारे शेयर यहाँ पर आ चुके हैं। पर लेकिन यहाँ पर जो बात करते हैं ये ग्रांट दिया जाता है, ये एक तरीके से 30 डेज के अप्रूवल जो होता है यहाँ पर ये गवर्नमेंट का निकल कर आता है, यानी कि ऑटोमेटिक रूट में कोई इंटरफेयर नहीं रहता है और यहाँ पर बहुत ज्यादा इंटरफेयर रहता है एफडीआई अगर बाहर से आती है, यानी कि बाहर से अगर पैसा हमारी कंट्री में इन्वेस्ट किया जाता है, ये बात बोली गई है। थोड़ा सा इसको समझिए आप लोग। अभी हमारी कंट्री के द्वारा फॉरेन जो डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है थ्रू ऑटोमेटिक रूट, जो नेबर कंट्री है, नेबर कंट्री कौन सी होगी अगर आप लोग मैप में इनको देखना चाहें तो आप लोग समझ पाएंगे किस पर्टिकुलर कंट्री की बात कर रहा हूं। जैसे कि आप लोग देखते हैं यहाँ पर, जैसे ये अपनी कंट्री होगी, पड़ोस में कौन हो गया, पाकिस्तान हो गया, चाइना हो गया, नेपाल हो गया, भूटान हो गया, म्यांमार हो गया, बांग्लादेश हो गया। तो ये कंट्री है, बोला जा रहा है कि इन कंट्री से जो हमारी कंट्री के बॉर्डर को टच करती है, और अफगानिस्तान भी हो गया।
उनसे ऑटोमेटिक रूट के थ्रू हमारी कंट्री में इन्वेस्टमेंट आएगा तो गवर्नमेंट के थ्रू आएगा। रीजन क्या है यहाँ पर? रीजन ये है ताकि उसके ऊपर ध्यान रखा जा सके, क्योंकि चाइना वाले काफी ज्यादा फायदा उठा रहे उठा रहे हैं आज के डेट में, इकोनॉमी काफी वीक चल रही है तो चाइना ह्यूज इन्वेस्टमेंट कर रहा है। तो ये स्टेप उठाए गए हैं कि ताकि वो अपॉर्चुनिस्टिक टेक ओवर न करें। मान लीजिए हमारी कोई कंपनी है, चाइना ने आकर उसमें इक्यावन परसेंट शेयर खरीद लिए, तो हो गया क्या कि चाइना अब यहां पर उसको एक तरीके से टेक ओवर कर चुका है, डिसीजन मेकिंग कैपेबिलिटी कैपेबिलिटी चाइना के हाथ में जा चुकी है। तो इन्हीं से डरकर इटली, स्पेन, फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया के द्वारा भी कई सारे ऐसे मेजर्स उठाए गए हैं ताकि यहां पर इस चीज को रोका जा सके। चाइनीज इन्वेस्टमेंट पिछले कुछ टाइम में इंडिया में बहुत ज्यादा बढ़ा है और इसे एक तरीके से यहां पर बुकिंग इंडिया स्टडी के हिसाब से आप लोग मांगे तो चाइना के द्वारा जो करंट और जो प्लान्ड इन्वेस्टमेंट है वो छब्बीस बिलियन के करीब है, जो कि बहुत बड़ा नंबर आप लोग बोल सकते हैं। तो इसके चलते हम लोगों को यहां पर अपना ध्यान रखना पड़ेगा। चाइना की जो बड़ी बड़ी कंपनी है जैसे अलीबाबा हो गया, इसी के साथ में टेंसेंट हो गया, ये कंपनी बहुत लार्ज स्केल पर हमारी कंट्री में पेटीएम, स्विगी, ओला, जोमेटो, बड़ी बड़ी जो कंपनी है ऑनलाइन उनमें इन्वेस्टमेंट कर रही है। तो मूव जो है यहाँ पर ये जो स्टेप उठाया जा रहा है ये चाइना का जो फालतू का इन्वेस्टमेंट हमारी कंट्री में आ रहा है, जो कि चाइना गलत टाइम पर उसको गलत तरीके से यूज कर सकता है, उसको रोकने की कोशिश यहाँ पर की जा रही है। तो एक तरीके से कोविड नाइनटीन एक सहारा है जिसके चलते यहाँ पर ये एक्सक्यूज भी बनाया जा सकता है कि हम लोग अपनी कंट्री की इकोनॉमी को सेव करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो यानी कि कोविड नाइनटीन के कंधे पर तीर रखकर यहां पर एक तरीके से एक तरीके से बांध चलाया जा रहा है, तो ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। तो एक तरीके से अगर कोई प्राइवेट एंटिटी में चाइनीज इन्वेस्टमेंट यहां पर किया जाता है तो होगा क्या, बेसिकली रातों रातों पता चला चाइना के हाथ में होगी, तो हमारी कंट्री को यहां पर खतरा हो सकता है। जैसे हुआई कंपनी का नाम आप लोगों ने सुना होगा, USA ने उसको बैन कर दिया था अपने यहां पर। रीजन क्या था? रीजन ये था क्योंकि वो हुआई जो कंपनी थी वो चाइना का फॉर्मर मिलिट्री लीडर था जो कि रिटायर हो चुका था, उसकी कंपनी थी। और इसी के साथ में वो काफी ज्यादा इनपुट जो है चाइना की गवर्नमेंट को प्रोवाइड कराते हैं। तो आज की डेट में कोई चाइना में जो कंपनी है ना उसमें ज्यादा डिफरेंस है नहीं कि वो प्राइवेट कंपनी है या फिर वो गवर्नमेंट की कंपनी है, मैक्सिमम चाइना का ही कंट्रोल रहता है सब जगह। तो इस तरीके से ऐसे टाइम पर यहां पर चाइना का इन्वेस्टमेंट घुसना हमारी कंट्री में तो थोड़ा सा नुकसान पहुंचा सकता है। तो गवर्नमेंट के थ्रू अगर अप्रूवल होगा तो चीजें जो है वो कंट्रोल में रहेगी। हालांकि जो ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट होते हैं तो दो तरीके से प्रोजेक्ट बोला जाता है, एक तो है ग्रीन फील्ड यानी कि जो नया नया अभी प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ है, कहीं पर कुछ नहीं है, जमीन भी लेनी है, सारी चीजें करनी है, तो उसको बोलते हैं green field project. Brown field कैसे होता है, कुछ दिनों पहले आप लोगों ने सुना होगा कि उड़ान स्कीम स्टार्ट की जा रही है। उड़ान स्कीम में कई सारी ऐसी हवाई पट्टी हैं जो ऑलरेडी पड़ी हुई है जिनको यूज नहीं किया जा रहा है, तो उनकी थोड़ी बहुत मरम्मत करके उनको स्टार्ट किया जा रहा है, उसको बोलते हैं ब्राउन फील्ड प्रोजेक्ट, यानी कि कुछ ना कुछ स्ट्रक्चर पहले से ही है। तो ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट में तो फिर से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, यानी कि एक तरीके से अलाउ किया जा रहा है चीजों को एग्जिस्टिंग बिजनेस के अंदर, क्योंकि वहां पर टेक ओवर लेने की जो थ्रेट है वो वहां पर कम होती है या फिर बहुत ही माइन्यूट के बराबर होती है। पर लेकिन अगर बात करते हैं एक तरीके से जो जो, जो यहाँ पर ब्राउन फील्ड प्रोजेक्ट होते हैं एक तरीके से, उनमें ज्यादा चांसेस होते हैं, तो उनको एक तरीके से रोकने की कोशिश यहाँ पर की जा रही है इस पर्टिकुलर मूव के थ्रू। अब यहाँ पर मान लीजिए कोई वेंचर कैपिटल फंड आता है, उसमें डिफरेंस की बात की जा रही है। वेंचर कैपिटल फंड एक ऐसा फंड होता है जो कि एक मेन काम तो उसका कोई और होता है, थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट करता है बस प्रॉफिट के लिए, टेक ओवर करने की बात नहीं करता है यहाँ पर, ठीक है। तो नॉट नेसेसरली इन इंटरेस्टिंग, तो उसको टेक ओवर करने में कोई इंटरेस्ट नहीं रहता है। तो ऐसा फंड कम से कम हम लोगों को अलाउ करना चाहिए, ऐसा यहाँ पर राइटर बोल रहे हैं, यानी कि इसमें कोई डिफरेंस आप लोगों को करना पड़ेगा। सेबी, जो यहाँ पर हमारी कंट्री में सेबी है, security exchange board of India, वो ऑलरेडी मैसिव जो कस्टडी है वो यहाँ पर एक तरीके से पूछ चुका है कि चाइना की कंपनी, चाइना किस किस कंपनी में इन्वेस्टमेंट कर चुकी है, उनकी सबकी लिस्ट चाहिए, तो उन सबको रेगुलेट किया जाएगा। पर लेकिन कैसे देखा जाएगा, किस तरीके चीजों को हैंडल किया जाएगा, क्योंकि ये भी एक प्रॉब्लम निकल कर आती है कि कुछ ऐसी भी कंपनी है, मान लीजिए चाइना तो हमारे साथ में बॉर्डर टच कर रहा है, पर लेकिन चाइना ने किसी फॉरेन की कंपनी में, मान लीजिए USA में इन्वेस्टमेंट कर रहा है और USA की वो कंपनी आकर हमारी कंट्री में कंपनी को खरीदती है, तो उसको कैसे हैंडल करोगे, तो उसके बारे में आप लोग कुछ ना कुछ बात करनी पड़ेगी, यानी कि इनडायरेक्ट वे भी तो चीजें हो सकती हैं, तो उसके बारे में भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो यानी कि यहाँ पर बात की जा रही है कि अब देखना यह है कि अब फंड की भी कमी पड़ेगी, अब फंड बाहर से आ रहे हैं, हम लोग उस पर रिस्ट्रिक्शन लगा रहे हैं, तो कैसे आप लोग चीजों को नॉर्मलाइज कर रहे हैं। तो डर के मान चलते चलते आप लोगों को इकोनॉमी पर भी ध्यान देना पड़ेगा, ऐसा बोलने की बात की जा रही है, ठीक है। क्वेश्चन देख लेते हैं, आइए। क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, अकॉर्डिंग टू 2015-16 नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे के हिसाब से 70% जो वुमेन है ये 15 से 49 ईयर की एज में इनको डोमेस्टिक वायलेंस झेलना पड़ता है, ये बोला गया पहली स्टेटमेंट में। दूसरा बोला गया वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से 30% जो वर्ल्ड में हेल्थ वर्कर हैं वो वुमेन है। कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? ए में बोला गया वन ओनली, बी में बोला गया टू ओनली, सी में बोला गया बोथ वन, डी में बोला गया नाइदर वन नो टू। तो सही आंसर क्या है? सही आंसर यहाँ पर डी, यानी कि कोई सी भी स्टेटमेंट सही नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर 70 यहाँ पर आएगा और 30 यहाँ पर आएगा। इतना ज्यादा डिफरेंस आप लोग एक तरीके से याद रखिएगा, क्योंकि नंबर इतने पास के नहीं होंगे, ज्यादातर दूर दूर के नंबर होंगे। और आप लोग समझ सकते हैं जब हेल्थ वर्कर की बात करते हैं तो सेवेंटी परसेंट के करीब नर्सिस, अभी मैंने आप लोगों को बोला था, तो कम से कम इस तरीके से आप लोग ध्यान रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, ये बात करें जो मैंने आप लोगों से मैप बेस्ड क्वेश्चन था उसका क्वेश्चन है बेसिकली, ठीक है। तो ये बात करें यहाँ पर लेक बलखश के बारे में, ठीक है। तो ये लार्जेस्ट लेक है एशिया के अंदर, ये बोला गया है, बोला गया है ये, ये जो ये, ये लेक है ये डिवाइडेड है दो पार्ट में। इसका ईस्टर्न पार्ट जो है वो फ्रेश वाटर लेक है और इसका वेस्टर्न पार्ट जो है वो एक तरीके से खारे पानी का एरिया है। कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? One two both neither one no two. सही आंसर क्या है? A B C F D. तो जो सही आंसर है यहाँ पर इसका वो है ए, फर्स्ट स्टेटमेंट सही है, क्योंकि सेकंड स्टेटमेंट में जो बोला गया तो वेस्टर्न पार्ट फ्रेश है और ईस्टर्न पार्ट यहाँ पर खारा है, ठीक है। तो यहाँ पर उल्टी कर दी मैंने ये स्टेटमेंट, यानी कि अपोजिट कर दिया इसको। तो ये एशिया में अगर बात करें जो ये लेक है ये लार्जेस्ट है एशिया के अंदर में और फिफ्टीन लार्जेस्ट है वर्ल्ड के अंदर में। कजाकिस्तान के अंदर आप लोगों को ये देखने को मिलेगी, ठीक है। नॉर्मली आप लोग यहाँ पर देखते हैं ये है पर्टिकुलर लेक जिसके बारे में बात की जा रही है कजाकिस्तान के अंदर में, ठीक है। बाकी चाइना में भी यहाँ पर इसका थोड़ा इंपैक्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा। नीचे किर्गिस्तान हो गया, ये उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और ये हो गया यहाँ पर तजाकिस्तान, ये हो गया चाइना, ये हो गया मंगोलिया और ये हो गया रसिया, ठीक है। तो ये था आप लोगों का मैप बेस्ड क्वेश्चन।
तो ये था टोटल आज का डिस्कशन। आई होप कि आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। यहाँ से जाकर आप लोग पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और मेरे साथ में आप लोग यहाँ पर भी कनेक्ट रह सकते हैं। तो मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में। अगर लेक्चर पसंद आए तो ही लाइक और शेयर कीजिएगा, पसंद नहीं आया तो डिसलाइक कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि क्या प्रॉब्लम रही ताकि उसको इंप्रूव किया जा सके। बाकी मेरे साथ में आप लोग कनेक्ट रह सकते हैं हर एक सोशल मीडिया हैंडल पर, सारे लिंक वीडियो के नीचे आप लोगों को मिल जाएंगे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आंसर राइटिंग का भी। तो मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करो, तब तक के लिए जय हिंद।